टीवी एक्ट्रेस रश्मी देसाई अपनी अधाकारी और खुबसूरती के लिए इंडस्ट्री में पैचानी जाती हैं। रश्मी को कलर्स टीवी के सीरियल उतरन से घर-घर में पैचान मेली थी। इसी दवरान रश्मी का नाम सीरियल के को स्टार नंदीश शंधू से जुनने लगा था। नंदिस और रश्मी ने सीरियल के खत्व होने के बाद साथ रहने का फैस्टा लिया लेकिन दोनों का रिष्टा ज्यादा समय तक नहीं टिक पाया रश्मी और नंदिस की शादी टूपने का जटका फैंस के साथ साथ दोनों स्टार्स को भी लगा था रश्मी और नंदिस संधु ने कभी भी खुल कर अपने रिष्टे को लेकर बात नहीं की लेकिन एक्ट्रेस ने हाली में बीक बॉस सीजन 15 में अपनी शादी टूपने का कारण बताया था दर असल राकी सावंत ने रश्मी दसाई से उनके अतलाग की वज़ा पूछी जिस पर पहले तो एक्ट्रेस ने जबाब देने से बचना चाहा इसके बाद रश्मी ने राकी से कहा वो इस बारे में बात करने में विश्वास नहीं रखती है क्योंकि इससे नंदिस की लाइफ इफेक्ट हो सकती है विग बोस सीजन 15 में राकी सावन्द से बात करते हुए रश्मी दसाई ने कहा था वह ऐसी किसी भी चीज को लेकर बात करने में कमफर्टेबल नहीं है जो उनकी लाइफ पर निगेटिव इंपेक्ट डाले मैं किसी को भी दुख नहीं पहुचाना चाहती हूँ वो ये नहीं बता सकती है लेकिन तलाक उन्हों नहीं लिया था राकी सावन्द इसके बाद रश्मी से कहती है अगर तुम कमफर्टेबल नहीं हो तो रहने दो रश्मी दसाई इसके बाद जबाब में कहती है ऐसा नहीं कि पूरी दुनिया को पता है बस बात ये है कि उनके साथ किसी और का नाम जुड़ा हुआ है पतादे रश्मी देसाई की नंदीश शंधू से साल 2012 में शादी हुई थी लेकिन चार साल के रिष्टे के बाद दोनों ने तलाक लेने का फैसला लिया था आप इस स्टोरी पर क्या कहना चाहते हैं हमें कमेंट कर जरूर बताएं टीवी दुनिया के लेटेस्ट अपडिट के लिए देखते रहें बॉलिवुड और एंटरेंडमेंट ये खबरू के लिए देखते रहें ABV एंटरेंडमेंट